नमस्कार दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि BSNL अपने इंडिजीनेस 4G नेटवर्क को जल्दी ही पैन इंडिया बेसिस पे लॉंच करने वाला है साथी BSNL ने अपने मेड इंडिया 5G नेटवर्क पर भी काम शुरूख कर दिया है इस पर भारती टेलिकॉम मंत्री श्री अश्णी वैश्णों जी ने बुद्वार को लोकसपा में कुछ खास जानकारिया दी है उन्होंने बताया है कि BSNL पूरे देश में 4G नेटवर्क को फैलाने के लिए करीब 1.12 लाग टावर इंस्टॉल करने चा रहा है इसके अलावा उन्होंने ट्रेन में इंटरनेट यूज करने के बारे में भी बताया है कि ट्रेन में अच्छा हाई स्फीड इंटरनेट कनेक्शन प्रोवाइट कराने की सुविधा 5G नेटवर्क के शुरू होने के बाद ही दी जा सकती है केंदिरे मंत्री ने अपने बयान में ये भी कहा है कि उन्हें इस बात की जानकरी देते हुए काफी खुशी हो रही है कि भारती इंजीनियर्स और वेग्यानिकों के दुआरा टैबलब किया जा रहा BSNL 4G टेलिकॉम नेटवर्क को चल्दी ही पूरे देश में रॉल आउट किया जाएगा इसके अलावा उन्होंने बुद्वार को लोग सबा में ट्रेनों में इंटरनेट कनेक्शन के बारे में भी जानकारी दी है उन्होंने बताया है कि 100 किलोमेटर परती घंटे से ज्यादा की रफतार में 4G टेकनोलोजी के जरिये इंटरनेट ठीक से नहीं चल पाता है ऐसे में ट्रेन में बढ़िया इंटरनेट कनेक्शन प्रोवाइड कराने के लिए हमें 5G टेकनोलोजी पर ज्यादा ध्यान देना होगा और 5G टेकनोलोजी के आने का यहाँ पर इंतजार करना होगा मंत्री जी ने आगे बताया कि BSNL 6000 टावरों को तुरंत और उसके बाद 6000 और टावरों को इंस्टोल करने की तैयारी कर रहा है इस तरह से BSNL जल्दी ही पूरे देश में करीब एक लाग से ज्यादा टावर इंस्टोल करके पूरे देश में Made in India 4G नेटवर्क को रोल आउट करतेगा 5G के बारे में जानकरी देते हुए उन्हेंने बताया है कि 5G नेटवर्क का काम भी काफी तेज़ी से चल रहा है और कुछी मैनों में इसकी सेवाय शुरू हो जाएंगी ट्रेन में इंटरनेट कनेक्शन प्रोवाइट कराने की बारे में भी हमारे केंदरे मंत्री जी ने कहा है कि 4G टेकनोलोजी ट्रेन में निरनतर इंटरनेट स्पीड प्रोवाइट नहीं करा पाता है लेकिन ये समय टेकनोलोजी करानती का है और इसके लिए 5G तयार हो रहा है तो जैसे ही हमारे देश में पैन इंडिया बेसिस पे 5G नेटवर्क लाउंच होता है हमें ट्रेन में भी हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्टिविटी यूज़ करने के लिए मिल जाएगी तो दोस्तों आज की वीडियो में अतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा मैं मिलूंगा आपसे अपनी अगली वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखे धन्यवाद